दोस्तो आग की वीडियो में बात करेंगे Google फेट अपलीकेशन के बार में Google फेट अपलीकेशन अगर आपके स्टेप आप काउंट नहीं कर रहा है आपके साथ ये प्राब्लम हो रही है ये वर्क नहीं कर रहा तो इसे अपने कैसे ठीक करना है इस problem को सही करने के लिए आपने अपने mobile की setting को open करना है जहां देखे मेरे mobile में जहां पर setting है थोड़ा बहुत अंतर होता है सभी mobile में ठीक है आपने बस ठोड़ लेना है जो जो feature मैं आपको बताऊंगा अब setting में आने के बाद जहां अपने additional setting होड़ लेना है मेरे mobile में जहां पर है मैं इस पर click कर देता हूँ उसके बाद जहां application management है कुछ mobile में जहां apps लिखा होता है कुछ mobile में app manager होता है तो आपने डूर लेना कहीं भी हो कुछ भी मतलब application होने चाहिए इसमें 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 सारे application होते हैं आपके mobile के जहां यह running में है जहां पर मिल रही है Google Fit Application अगर जहां पर आपको ना मिले तो जहां All पर क्लिक करके जो All Application है आपके मुवैल की वो जहां पर शो होएगी इन में से आपने Google Fit ठूण देना है जहां देखिए Google Fit मिल चुका है अब इस पर हम क्लिक करेंगे इस पर क्लिक करने के बाद नहीं के बाद जहां देखिए लुकेशन के सामने ये बटन मेरे मुवैल में आपने चेक करना है आपके मुवैल में उफ होगा इसको आन काट दीजिए क्योंकि अगर ये बटन आफ होगा तो जे count नहीं करेगा आपके step इसको पता ही नहीं चलेगा कि आप कहां पर हैं ठीक है location on होगी तो जे आपके कदम count कर पाएगा इसी बटन को आपने on करना है बस इतना करते ही आपका google fit application बर्क करने लगेगा